गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं मोनिका शर्मा, आपकी Math's की टीचर। आज की कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे कक्षा तीन की गणित का अध्याय सोलह, जिसका नाम है सममिति, और इसके भाग पांच में आज हम प्रश्नावली सोलह के प्रश्न संख्या एक से चार तक के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। ठीक है, आज की कक्षा में हम क्या करेंगे, हम प्रश्नावली सोलह के प्रश्न संख्या एक से चार तक के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। पिछली कक्षा में हमने अभ्यास सोलह पॉइंट दो के सभी प्रश्नों को हल किया था और टॉप व्यू एवं साइड व्यू को जानने का प्रयास किया था कि वस्तुओं का कौन सा हिस्सा टॉप व्यू होता है और कौन सा हिस्सा साइड व्यू होता है। तो हमने जाना था कि किसी भी वस्तु या आकृति का जो हिस्सा हमारी आंखों के सामने होगा उसे हम टॉप व्यू कहेंगे और जो हिस्सा उसका साइड वाला होगा उसे हम साइड व्यू कहेंगे। ठीक है, और आज की कक्षा में हमें प्रश्नावली सोलह के प्रश्न संख्या एक से चार तक के सभी प्रश्नों को हल करना है। तो चलिए कक्षा में आप प्रश्नावली सोलह का जो प्रश्न संख्या एक है उसमें दिया गया है कि अंग्रेजी के वे अक्षर लिखिए जिनमें रेखा खींचकर बराबर भाग कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि पिछली कक्षा में या अभ्यास सोलह पॉइंट दो का जो पहला प्रश्न था वो भी यही था कि अंग्रेजी के हमें उन अक्षरों को लिखना था जिन्हें हम सममिति आकृतियां कह सकते हैं। ठीक है, तो जब हम यहाँ इस प्रश्न को हल करेंगे तो सबसे पहले हमें अंग्रेजी वर्णमाला के सभी अक्षरों को यहाँ लिखना होगा। तो हम यहाँ जब अंग्रेजी वर्णमाला के सभी अक्षरों को लिखेंगे तो यहाँ जो अंग्रेजी वर्णमाला का पहला अक्षर है वो है ए, दूसरा B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y और जेड। ठीक है, तो यहाँ हमने अंग्रेजी वर्णमाला के सभी अक्षरों को लिख लिया। तो यहाँ हमने लिखा A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y और जेड। ठीक है, अब हमें इन अक्षरों में से उन अक्षरों को पहचानना है जिन्हें हम लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांट सकते हैं या जिन्हें हम सममित आकृतियां कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ जब हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था तो हमने देखा था कि यहाँ अंग्रेजी वर्णमाला का जो पहला अक्षर है वो है ए, और यहाँ ए को जब हम इसके बीचों बीच लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांटेंगे तो हम पाएंगे कि इसके जो दोनों भाग है वो एक समान है और यहाँ जो अंग्रेजी वर्णमाला का पहला अक्षर है ए वो एक सममित आकृति है।
अब जब हम अंग्रेजी वर्णमाला का दूसरा अक्षर देखते हैं वो है बी, तो जब हम बी के यहाँ बीचों बीच लाइन खींचकर उसे दो बराबर भागों में बांटेंगे तो हम पाएंगे कि इसके जो दोनों भाग है वो एक समान है, इसलिए यहाँ जो अंग्रेजी वर्णमाला का अक्षर है बी वो भी एक सममित आकृति है। अब जब हम अंग्रेजी वर्णमाला का तीसरा अक्षर देखते हैं वो है सी, और जब इसके बीचों बीच लाइन खींचकर हम इसे दो बराबर भागों में बांटेंगे तो हम जब इसके दोनों भागों की तुलना करेंगे तो यहाँ इसके जो दोनों भाग है वो एक समान है, इसलिए यहाँ जो ये सी अक्षर है वो भी एक सममित आकृति है। अब अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है डी, और इसके बीचों बीच जब हम लाइन खींचकर इसको दो बराबर भागों में बांटेंगे और उन दोनों भागों की जब हम तुलना करेंगे तो हम पाएंगे कि यहाँ जो अंग्रेजी वर्णमाला का चौथा अक्षर है डी वो भी एक सममित आकृति है। अब अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है ई, और इसके बीचों बीच लाइन खींचकर जब हम इसे दो बराबर भागों में बांटेंगे तो हम पाएंगे कि यहाँ जो अंग्रेजी वर्णमाला का अक्षर है ई वो भी एक सममित आकृति है। अब अंग-, जो अगला अक्षर है यहाँ पे अंग्रेजी वर्णमाला का वो है एफ, और हमें पता है कि यहाँ जो एफ है वो एक सममित आकृति नहीं है क्योंकि इसे कहीं से भी दो बराबर भागों में नहीं बांटा जा सकता है। और अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है जी, और हमें पता है कि जी भी सममित आकृति नहीं है क्योंकि इसका कोई भी सममित अक्ष नहीं है। अब अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है एच, और हमें पता है कि यहाँ जो अंग्रेजी वर्णमाला का अक्षर है एच उसके दो सममित अक्ष है और उसे हम दो जगह से बराबर भागों में बांट सकते हैं। एक सममित अक्ष हो गया ये और दूसरा हो गया ये, ठीक है। अब अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है आई, और आई का जो सममित अक्ष है वो है इसके बीचों बीच, और जब इसके बीचों बीच लाइन खींचकर हम इसे दो बराबर भागों में बांटेंगे तो इसके दोनों भाग समान होंगे, इसलिए यहाँ जो आई है वो भी एक सममित आकृति है, ठीक है। अब अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है जे, और हमें पता है कि जे यहाँ एक सममित आकृति नहीं है क्योंकि उसका कोई सममित अक्ष नहीं है। अब जे से जो अगला अक्षर है वो है के, और हमें पता है कि यहाँ जो के का सममित अक्ष है वो है इसके बीचों बीच, और जब हमने इसके बीचों बीच लाइन खींचकर इसे दो बराबर भागों में बांटा तो इसके जो दोनों भाग थे वो एक समान थे, इसलिए यहाँ के एक सममित आकृति है। अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है एल, और हमें पता है कि यहाँ एल का भी कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए यहाँ एल भी एक सममित आकृति नहीं है। और जब एल से जो अगला अक्षर है अंग्रेजी वर्णमाला का वो है एम, और एम का जो सममित अक्ष है वो इसके बीचों बीच, और जब हमने एम को लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांटा और उन दोनों भागों की तुलना की तो हमने पाया कि यहाँ जो एम है वो एक सममित आकृति है। एम से जो अगला अक्षर है वो है एन, और एन का कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए ये एक सममित आकृति नहीं है। ओ एन से जो अगला अक्षर है वो है ओ, और जब हमने ओ का जो सममित अक्ष था वो खोजने की कोशिश की तो हमें पता है कि यहाँ ओ के दो सममित अक्ष है और उसे दो जगह से दो बराबर भागों में बांटा जा सकता है, इसलिए जो ओ है वो एक सममित आकृति है। अब ओ से अगला जो अक्षर है वो है पी, और हमें पता है कि यहाँ पी का कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए जो पी है वो एक सममित आकृति नहीं है। पी से अगला जो अक्षर है वो है क्यू, और क्यू का भी कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए क्यू भी एक सममित आकृति नहीं है। क्यू से अगला जो अक्षर है अंग्रेजी वर्णमाला का वो है आर, और इसका भी कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए यहाँ जो आर है वो एक सममित आकृति नहीं है। आर से जो अगला अक्षर है अंग्रेजी वर्णमाला का वो है एस, और हमें पता है कि एस का भी कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए यहाँ जो एस है वो एक सममित आकृति नहीं है। अंग्रेजी वर्णमाला का जो अगला अक्षर है वो है टी, और टी का जो सममित अक्ष है वो है इसके बीचों बीच, और इसके बीचों बीच लाइन खींचकर हम इसे दो बराबर भागों में बांट सकते हैं, तो यहाँ जो टी है वो एक सममित आकृति है। टी से अगला जो अक्षर है वो है यू, और यू के बीचों बीच इसका सममित अक्ष है, और जब हमने वहां से लाइन खींचकर इसे दो बराबर भागों में बांटा तो हमने पाया कि यू एक सममित आकृति है। यू से अगला जो अक्षर है वो है वी, और वी का जो सममित अक्ष है वो इसके बीचों बीच, और जब हमने इसको लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांटा तो हमने पाया कि वी एक सममित आकृति है। ठीक है, अब यहाँ जो वी से अगला अक्षर है वो है डब्ल्यू, इसका सममित अक्षर इसके बीचों बीच, और जब हमने डब्ल्यू को इसके बीचों बीच एक लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांटा तो हमने पाया कि यहाँ जो डब्ल्यू है वो एक सममित आकृति है। डब्ल्यू से अगला जो अक्षर है वो है एक्स, और एक्स को हमें पता है कि दो जगह से बराबर भागों में बांट सकते हैं, तो यहाँ जो एक्स है वो एक सममित आकृति है। एक्स से जो अगला अक्षर है वो है वाई, और हमें पता है कि यहाँ वाई का कोई सममित अक्ष नहीं है, इसलिए यहाँ वाई एक सममित आकृति नहीं है। और वाई से अगला जो अक्षर है वो है जेड, और हमें पता है कि जेड का जो सममित अक्ष है वो है इसके बीचों बीच, और इसके बीचों बीच एक लाइन खींचकर हम इसे दो बराबर भागों में बांट सकते हैं। और जब हम इसके ऊपर वाले हिस्से और नीचे वाले हिस्से को एक दूसरे के ऊपर उल्टा करेंगे तो उन दोनों का आकार एक समान होगा, इसलिए यहाँ जेड एक सममित आकृति है। ठीक है, तो जब हमने अंग्रेजी वर्णमाला के सभी अक्षरों को लिखकर और उनमें से सममित आकृतियां ढूंढने की कोशिश की या उन अक्षरों को खोजने की कोशिश कोशिश की जिन्हें हम लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांट सकते थे, तो वो थे A B C D E H I K M O T U V W X और जेड। ठीक है, तो यहाँ हम इस प्रश्न का उत्तर देंगे, अंग्रेजी के वे अक्षर लिखिए जिनमें रेखा खींचकर बराबर भाग कर सकते हैं। तो हम लिखेंगे A B C D E H I K M O T O T U V W X और जेड। तो जब हमने यहाँ अंग्रेजी वर्णमाला के उन अक्षरों को लिखा जिनमें हम रेखाएं खींचकर बराबर भाग कर सकते थे, तो वो थे A B C D E H I K M O T U V W X और जेड। ठीक है, तो यहाँ वे अक्षर है जिन्हें अंग्रेजी वर्णमाला के, जिन्हें हम लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांट सकते हैं। अब जब हम अगला प्रश्न देखते हैं तो हमारे सामने यहाँ प्रश्न संख्या दो में दिया गया है कि ऐसे तीन चित्र बनाइए जिनमें रेखा खींचकर बराबर भाग कर सकते हैं, कि आपको अपने दैनिक जीवन में काम आने वाले उन तीन चित्रों की रचना यहाँ करनी है जिन्हें हम लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांट सकते हैं या वो सममित आकृतियां हो। तो यहाँ जो हमारा पहला चित्र होगा वो होगा एक चौकोर आकार का। ठीक है, इसे हम दो जगह से दो बराबर भागों में बांट सकते हैं। जब हम इसके बीचों बीच सीधी लाइन खींचेंगे तो इसे हमने यहाँ दो बराबर भागों में बांट दिया, और जब हम इसके बीचों बीच आड़ी लाइन खींचेंगे तो भी हम इसे ऊपर वाले और नीचे वाले हिस्से में दो बराबर भागों में बांटेंगे, और जब हम इनके दोनों भागों की तुलना करेंगे तो हम पाएंगे कि इसके दोनों भाग एक समान है। अब जो दूसरा आकार होगा वो होगा एक गोले का आकार, और गोले को भी हम दो जगह से लाइन खींचकर दो बराबर भागों में बांट सकते हैं। जब हम इसके बीचों बीच एक सीधी लाइन खींचेंगे तो हमने गोले को यहाँ दो बराबर भागों में बांट दिया, और जब हमने यहाँ गोले के जो दोनों भाग है उनकी जो तुलना की तो हमने पाया कि यहाँ गोले के दोनों भाग एक समान है। और जब हम यहाँ गोले के बीच में आड़ी लाइन खींचकर उसे दो बराबर भागों में बांटेंगे और जब हम उसके ऊपर वाले और नीचे वाले हिस्से की तुलना करेंगे तो हम पाएंगे कि इसके जो दोनों भाग है वो एक समान है। अब जब हम यहाँ तीसरा चित्र बनाएंगे तो वो होगा तिकोना चित्र, और तिकोने चित्र के जब बीचों बीच लाइन खींचकर हम इसे दो बराबर भागों में बांटेंगे और इसके जब दोनों भागों की तुलना करेंगे तो हम पाएंगे कि इसके जो दोनों भाग है वो एक समान है। इस प्रकार इस प्रश्न में हमसे पूछा गया था कि ऐसे तीन चित्र बनाइए जिनमें रेखा खींचकर बराबर भाग कर सकते हैं। तो हमने पहला चौकोर चित्र बनाया, दूसरा गोलाकार, तीसरा तिकोना चित्र बनाया, और तीनों चित्रों को हम लाइन खींचकर बराबर भागों में बांट सकते हैं। अगला प्रश्न हम देखेंगे, प्रश्न संख्या तीन में हमसे पूछा गया है कि अधूरे चित्र पूरा कीजिए, कि यहाँ आपके सामने लाइन सममिति से संबंधित कुछ चित्र बने हुए हैं और उन चित्रों को आपको पूरा करना है। और हमें पता है कि सममिति हम उन आकृतियों को बोलते हैं जो किसी लाइन के दोनों तरफ एक जैसी होती है। अब यहाँ जो चित्र बने हुए हैं वो लाइन के एक तरफ वाले बने हुए हैं और दूसरी तरफ वाले चित्रों की हमें यहाँ रचना करना है। तो जो प्रश्न, जो यहाँ पहला चित्र है वो उसका आधा हिस्सा हमें यहाँ बना हुआ दिखाई दे रहा है और उसका आधा हिस्सा हमें यहाँ बनाना है। तो ये जो चित्र बनेगा वो कुछ इस प्रकार बनेगा। तो जब हमने यहाँ जो तीसरा प्रश्न था उसमें हमें अधूरे चित्रों को पूरा करना था या लाइन सममिति के आधार पर जो चित्र दिए गए थे उनको बनाना था। तो जब हमने जो पहला चित्र था उसको बनाया तो उसकी जो आकृति थी वो कुछ इस प्रकार बनी, ठीक है। तो जब हम यहाँ दूसरा चित्र देखते हैं तो यहाँ लाइन सममिति के एक तरफ वाला हिस्सा बना हुआ है और दूसरी तरफ वाला हिस्सा हमें बनाना है और जब हम इसका दूसरा हिस्सा बनाएंगे तो वो कुछ इस प्रकार बनेगा। तो जब हमने यहाँ प्रश्न संख्या तीन में जो दूसरा चित्र था उसको बनाया या उसका एक हिस्सा जब हमने बनाया तो उसका जो एक हिस्सा था वो कुछ इस प्रकार बना और इस प्रकार हमने इन अधूरे चित्रों को पूरा किया। अब हम यहाँ प्रश्न संख्या चार में देखते हैं कि अपने घर का साइड व्यू बनाने का प्रयास कीजिए कि आपको यहाँ प्रश्न संख्या चार में अपने घर का एक चित्र बनाना है, लेकिन आपको उसका जो चित्र बनाना है वो उसके साइड व्यू से बनाना है। मतलब हमें यहाँ जो चित्र बनेगा अपने घर का या आपके घर का, वो मतलब उसका साइड वाला हिस्सा हमें पहले दिखाई देना चाहिए और उसका जो सामने वाला हिस्सा है या जो उसका प्रवेश द्वार है वो हमें बाद में दिखाई देना चाहिए। तो जब हमने हमारे घर का या हमारे मकान का जो चित्र बनाने का प्रयास किया तो वो कुछ इस प्रकार का बना और हमें यहाँ जो इस मकान का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा है वो है साइड व्यू और इस मकान का जो टॉप व्यू होगा, यदि हम मकान को या हमारे मकान को यहाँ प्रवेश द्वार की तरफ से देखेंगे तो ये इसका टॉप व्यू होगा। और यदि हम हमारे मकान को किसी दूसरे मकान की छत से देखेंगे तो इसका जो टॉप व्यू होगा वो होगा ऊपर वाला हिस्सा, ठीक है। तो प्रश्न संख्या चार में हमें अपने घर का साइड व्यू बनाने का प्रयास करना था। तो जब हमने हमारे मकान का जो चित्र था वो बनाने का प्रयास किया साइड व्यू की तरफ से या साइड की तरफ से, तो उसका जो चित्र बना वो कुछ इस प्रकार था। और मकान का जो ये, जो ये वाला हिस्सा था वो था साइड व्यू और इसका जो आगे वाला हिस्सा था वो था टॉप व्यू, ठीक है। ठीक है बच्चों, आपको आज की कक्षा कैसी लगी? आज की कक्षा में हमने प्रश्नावली सोलह के प्रश्न संख्या एक से चार तक के सभी प्रश्नों को हल किया और आगे की कक्षा में हम इससे अगले भाग के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।